मोटिलीटी साइकोसिस के बारे में आज बात्चीत करते हैं मेरा नाम है डॉक्टर दीपक करेकर मैं मनोविकार, सेक्सरोग, सम्मुहन तथा व्यस्थनमुक्ति तग्यों महराष्टे में आकोला में प्रेक्टिस करते हैं सबके लिए मामसिक स्वास्थ है बेशनमुक्तभार ये हमारा संकल्प है एक स्याइकोसिस है मतलब एक पागलपन है मांसिंग बीमारी है जिसको बोलते हैं मॉटिलीटी साइकोसिस् यह catatonic schizophrenia जो है यह catatonic stupor उसके जैसा दिखता है दिखने में यह catatonia जैसा दिखता है दिखने में इसमें खासियत क्या एक तो उसमें अरकाइनेटिक psychosis है यह hyperkinetic psychosis है अरकाइनेटिक मतलब हलचल पुरी बन हो जाना एक staring look ऐसे body rigid करना तो यह catatonic stupor कैसा दिखता है हलचल नहीं बात्चीत नहीं पर कभी हसना कभी कुछ तभी irrelevant talk करना अपने मन से कभी खाना कभी खाना कभी खाने का नहीं और बहुत ही कम moment ready है दूसरा है का hyperkinetic psychosis तो hyperkinetic मतलब बहुत ज्यादा हल चल है बहुत ज्यादा moment है इदर से उदर उदर से इदर कभी violent हो जाना कभी excited हो जाना और कभी मैनिया जैसा दिखता है और मैनिया नहीं रहता क्योंकि इसमें mood disorder नहीं रहती तो hyperkinetic में restlessness है बहुत ज्यादा moment है बहुत ज्यादा excitement है और वो schizofrenia का प्रकार है तो यह दोनों भी और hyperkinetic psychosis जो है वो दोनों treatment के लिए मतलब treatment के लिए बहुत जरूरी है को treatment करना क्यूंकि इसमें खाना खाना नहीं है या hyperkinetic में ज्यादा excited हो गया तो जान को खत्रा हो सकता है लोगों खत्रा हो सकता है और काइनेटिक में खाना नहीं खाता फिर poor intake है पीना नहीं खाना नहीं तो उसमें जान को खत्रा हो सकता है तो दोनों का यलाज हो सकता है antipsychotic treatment is the best लोरेजिपाम कभी कभी बहुत काम अच्छा करता है और इसको time बहुत लगता है इसमें क्या करते है युजिल है कि ब्रेन में तो कुछ problem नहीं है वह असर्टन करने के लिए पहले सा city scan कर लेते बाकी blood investigation कर लेते और बाकी सब कुछ नॉर्मल रिपोर्ट है तो और दवाई से फायदा नहीं हो रहा है तो या दवाई नहीं ले रहा है तो इलेक्ट्रिक कनोजिव थेरेपी ECT recommended है जिससे बहुत जल्दी फायदा हो जाता है तो यह मोटीलीटी साइकोसिस मोटीलीटी मतलब मोटाइल जो है मतलब मुमेंट ज हुश हो सकता है तो इसका इलाज होने के लिए लोगों को जानकारी करने के लिए होने के लिए अब चारा सवारा लोगों को यो शेयर करोahaha कि लोग अंदसरद्धा के इसमें ना आते हुए कोई faith healers के पास में जाते हुए उपका इलाज करें और अपना जन अच्छा जिएंगे thank you very much